नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देखें हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। आज जो मुद्दा है वो हमारे देश का इसलिए बोल सकते हैं क्योंकि आज जो मुद्दा है वो हमारे पड़ोसी देश का है। श्रीलंका हमारा पड़ोसी देश है और पड़ोसी देश होने के नाते वहाँ की बात को भी उजागर करना, वहाँ के मामले को भी बताना, क्योंकि तथ्य सामने आना बहुत ज़रूरी है। जब तक तथ्य सामने नहीं आए तब तक कुछ चीज़ें स्पष्ट नहीं हो पाएंगी। तो अगर हम श्रीलंका की जो पूरे घटनाक्रम की बात करें तो घटनाक्रम पिछले लगभग लगभग पंद्रह दिन से चल रहा है। हालांकि वहाँ पर जो दिक्कतें हैं वो वो बहुत पुरानी है और लगातार वहाँ की जनता है वो समस्याओं से घिरी हुई है ज़रूरी वस्तुओं के चलते, और वहाँ पर जो दिक्कतें हैं वो जनता के जो ज़रूरी सामान है उस पर कमी को लेकर है, लगातार महंगाई को लेकर है। और महंगाई इस कदर है और महंगाई इस कदर है, मैं आपको बता दूं कि अब महंगाई के चलते महंगाई के चलते और उस महंगाई की स्थिति ये है कि आपको दूध, गेहूं, तेल और आटे जैसे चीज़ों के लिए दाम दस गुना चुकाने पड़ रहे हैं और ये स्थिति बड़ी गंभीर है। गंभीर इसलिए है क्योंकि जब आपको तीस रुपये किलो वाला आटा तीन सौ रुपये किलो में मिलेगा, जब आपको साठ रुपये लीटर वाला दूध ढाई सौ रुपये तीन सौ रुपये में मिलेगा, जब आपको एक सौ दस रुपये मिलने वाला पेट्रोल पाँच सौ रुपये लीटर मिलेगा, तो निश्चित रूप से वहाँ पर दिक्कतें होंगी और ये दिक्कतें श्रीलंका में चल रही हैं। उसके बाद घटनाक्रम वहाँ पर और बदला और बदलते बदलते घटनाक्रम ये आया कि वहाँ पर राष्ट्रपति सचिवालय, राष्ट्रपति भवन और जो प्रधानमंत्री का जो घर है, प्रधानमंत्री जो आवास है जिसको टेम्पल ट्री बोलते हैं, टेम्पल ट्री पर भी प्रदर्शनकारियों ने, यानी कि प्रदर्शनकारी नहीं बोल सकते, उनको जनता है श्रीलंका की जो कि सब परेशान है, दुखी है और भूखी प्यासी है और तमाम समस्याओं से ग्रसित है, उन्होंने कब्जा कर लिया। और नौ, दस, ग्यारह, बारह जुलाई का जो घटनाक्रम रहा उसके बाद जो वहाँ के राष्ट्रपति थे गोटबाया राजपक्षे, उन्होंने देश से बाहर निकलकर अपनी बात कही और कहा कि मैं फिलहाल देश के प्रधानमंत्री रानिल विक्रमसिंघे को देश का कार्यवाहक राष्ट्रपति घोषित करता हूं, अब वही देखेंगे। और ये कहकर उन्होंने देश छोड़ दिया। हालांकि यहाँ वो गए हैं मालदीव, वहां भी उनका लगातार विरोध हो रहा है और अब वो एक नए देश की शरण में शरण में जाने के परेशान है कि हम किस देश की शरण में जाएं कि समस्याएं, दिक्कतें आएंगी। अगर हम इन मुद्दों की बात करें तो ये मुद्दे इसलिए आवश्यक हैं क्योंकि श्रीलंका की चल में जिस तरह से लगातार व्यवस्थाएं चल रही हैं और लगातार वहां पर रेट बढ़ रहे हैं, दाम बढ़ रहे हैं, उसके चलते लगातार इस तरह की चीज़ें आ रही हैं।
मैंने आपको बताया कि जिस तरह से श्रीलंका की जो ये पूरी स्थिति है, इसको हम शुरुआत से लेते हैं। 1948 में श्रीलंका आज़ाद हुआ था और 1948 से श्रीलंका लगातार प्रगति करता गया। चाय, कपड़ा उद्योग श्रीलंका में मुख्य रूप से होते हैं। और इसके अलावा अगर मैं वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट की बात करूँ तो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक 2016 में एक रिपोर्ट आई थी, इसमें कहा गया था कि श्रीलंका में प्रति व्यक्ति आय है वो लगभग लगभग तीन लाख चार हजार रुपये है। ये प्रति व्यक्ति आय मैं बता रहा हूँ श्रीलंका में, जो कि वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट थी। उस समय अगर हम भारत से उसका कंपैरिजन करें, उसका तुलना करें, तो भारत की जो प्रति व्यक्ति आय थी वो लगभग लगभग एक लाख छियासठ हजार रुपए थी। यानी श्रीलंका की प्रति व्यक्ति आय हमारी प्रति व्यक्ति आय से दुगनी थी। और दुगनी आय के चलते वर्ल्ड बैंक ने उन्होंने उन देशों की सूची में शामिल किया था जहां पर प्रति व्यक्ति आय ज़्यादा है। यानी भारत से लगभग लगभग दुगनी प्रति व्यक्ति आय उस समय श्रीलंका के लोगों की थी। ये मैं आपको बता रहा हूं 2016 का। उसके बाद ये लगातार प्रयास किए गए कि श्रीलंका आगे बढ़ते रहे और श्रीलंका आगे बढ़ा भी और श्रीलंका लगातार प्रगति करता रहा, क्योंकि श्रीलंका के उद्योग थे वो लगातार चल रहे थे। और सबसे बड़ा उद्योग तो श्रीलंका की अगर हम बात करें तो वो उद्योग है पर्यटन उद्योग। लगभग लगभग श्रीलंका की इकोनॉमी में जो पर्यटन उद्योग का जो अनुपात है, जो उसका कंट्रीब्यूशन है, वो लगभग लगभग दस परसेंट है। पर ये कंट्रीब्यूशन उस समय दिक्कत में आ गया जब कोविड हुआ। अगर ये तुलना करें तो 2018 में ये अनुपात लगभग लगभग चवालीस हजार करोड़ का था और अगर हम 2021 की बात करें तो ये अनुपात 2000 करोड़ पर पहुंच गया है। आप अनुमान लगाइए और आप तुलना करिए कहाँ चवालीस हजार करोड़ और कहाँ 2000 करोड़। स्थिति गंभीर। नीले समुद्र के बीच, हरी भरी हरियाली के बीच जो देश जिसकी आबादी लगभग लगभग सवा दो करोड़ है, वो देश जो लगातार प्रगति कर रहा था, वो देश जो लगातार खुशहाल था, वो देश जहां पर प्रति व्यक्ति आय भारत से दोगुनी थी, आज वो देश में लोग दाने दाने को मोहताज है, दाने दाने के लिए परेशान है। और स्थिति ये बन चुकी है कि वहां की जनता ने राष्ट्रपति भवन पर, राष्ट्रपति सचिवालय पर, प्रधानमंत्री घर पर कब्जा कर लिया है, बैठे हुए हैं। पर स्थिति आज भी वही चल रही है। अगर हम श्रीलंका के पूरे घटनाक्रम पर नजर डालें तो तमाम तरह की चीजें निकल के सामने आती हैं।
जो वंशवादी राजनीति है उसका खामियाजा श्रीलंका भुगत रहा है। राजपक्षे परिवार पुराना वंशवादी राजनीति के चलते लगातार श्रीलंका के महत्वपूर्ण पदों पर आसीन होता रहा और उसका खामियाजा ही ये भुगता गया। गलत नीति, गलत काम, गलत सोच, गलत निवेश और गलत मानसिकता। मैं चरणबद्ध तरीके से आऊंगा तो मैं आपको बताता हूं कि अगर इस पूरी स्थिति में अगर हम तुलना करें तो सबसे बड़ी स्थिति यह है कि श्रीलंका जो आज इस स्थिति में पहुंचा है उसके पीछे है उसका श्रीलंका का बड़ा कर्ज। अगर हम कर्ज की तुलना करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि 2016 में श्रीलंका के ऊपर विदेशी कर्ज लगभग लगभग तीन लाख तिरसठ हजार करोड़ का था और वही कर्ज अगर हम 2022 की बात करें, अप्रैल 2022 का आंकड़ा लेंगे तो वही कर्ज लगभग लगभग साढ़े छह लाख करोड़ का हो गया है। यानी कि सीडी जो साढ़े छह लाख करोड़ का मैं आपको बता रहा हूं, ये श्रीलंका की सालाना जीडीपी है। ये कर्ज हो चुका है, ये कर्ज की स्थिति है। और कर्ज में भी आपको बता दूं कि कर्ज में भी चीन का योगदान 10% है। यानी अगर टोटल कर्ज की बात करें, अलग देशों से कर्ज ले रखा है, आईएमएफ से कर्ज ले रखा है, तो उसमें कर्ज की अगर बात करें तो उसमें चीन का योगदान कर्ज में लगभग लगभग 10% है, जो कि चीन ने उसको दिया है। उसके बाद जो दूसरी पटकथा है वो पटकथा ये है कि सामान आए कैसे, सामान कैसे आएगा जब आपके पास विदेशी मुद्रा भंडार केवल केवल पंद्रह हजार करोड़ का बचा है और आपकी जो जरूरतें हैं कच्चे तेल और तमाम आयातित वस्तुओं की, उनके लिए आपको लगभग लगभग नब्बे हजार करोड़ का खर्च जरूरी है अगर आपको श्रीलंका के लोगों की ज़रूरतों के हिसाब से सामान को आयात करना है, चाहे वो कच्चा तेल हो गया, चाहे अन्य सामान हो गया, चाहे कागज़ हो गया, चाहे नमक हो गया। ये कागज़ नमक मैं आपको तो इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि श्रीलंका जैसा देश कागज़, नमक, सिलाई और यहाँ तक कि सिलने वाली सुई के लिए भी दूसरी देशों पर निर्भर है, आयात की स्थिति है। तो जब पंद्रह हजार करोड़ का आपके पास विदेशी मुद्रा भंडार बचा है और आपकी सालाना जरूरत इक्यानवे हजार करोड़ की है, तो आप वहां पर कैसे न्याय कर पाएंगे, वहां पर कैसे लोगों को सही दामों में तेल, आटा, नमक, चावल और कच्चा तेल और तमाम उत्पाद उपलब्ध करा पाएंगे। इसके अलावा जो सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि जो राजकोषीय घाटा होता है, राजको-, राजकोषीय घाटा भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि राजकोषीय घाटे में भी तमाम तरह की चीजें हैं। अगर राजकोषीय घाटे की हम बात करेंगे तो श्रीलंका का राजकोषीय घाटा लगभग लगभग इस समय 11% है और 11% राजकोषीय घाटा के चलते एक अनुपात अगर मान के चलेंगे कि अगर आपकी आय सौ रुपए है तो आपको उसके लिए ग्यारह, एक सौ ग्यारह रुपए खर्च करने पड़ेंगे। अब वो एडिशनल यानी अलग ग्यारह रुपए कहां से आएंगे ये किसी को नहीं पता।
जानकारी किसी को नहीं है किस तरह पूरे किए जाएंगे। और अच्छी बात इसमें एक अच्छी बात ये जानकारी और बता दूं आपको मैं कि ये राजकोषीय घाटा की बात करें तो अगर हम श्रीलंका के कर्ज की बात करें तो श्रीलंका को अभी जो सालाना कर्ज चुकाना है तो श्रीलंका को सालाना कर्ज लगभग लगभग तिरपन हजार करोड़ का चुकाना, ये श्रीलंका का आज का कर्ज है जो श्रीलंका को प्रति साल चुकाना है। चलिए थोड़ा और इस घटनाक्रम में आगे बढ़ते हैं तो मैं आपको एक चीज बता दूं कि श्रीलंका की जो आय है उसका अगर सौ रुपये हम एक मानक मान के चलें तो सत्तर रुपये उसमें श्रीलंका को कर्ज के रूप में वापस करने हैं। और कर्ज के रूप में वापस करने के बाद जब बाकी तीस रुपये बचेगा उसमें ये सवा दो करोड़ की आबादी वाला देश कैसे पलेगा, कैसे यहाँ के लोग प्रगति करेंगे, कैसे विकास होगा, ये किसी को पता नहीं। ये अपने आप में एक अच्छे प्रश्न है। अब थोड़ी सी हम परतों पर अगर जाएंगे तो और बात करेंगे कि महंगा कर्ज, महंगा कर्ज क्यों लिया गया? महंगा कर्ज इसलिए लिया गया कि देश विकास करे, पर वो महंगा कर्ज देश के विकास पर ना खर्च होकर देश की राजनीति पे खर्च हुआ और राजनीति में खर्च होने के चलते चुनाव में खर्च हुआ, चुनाव में खर्च हुआ, निवेश में खर्च नहीं किया गया, निवेश में खर्च नहीं किया गया तो उसका परिणाम ये हुआ जो आप हम सब सामने देख रहे हैं। यानी जिस कर्ज से देश की अर्थव्यवस्था को बेहतर किया जाना था, जिस कर्ज से देश की व्यवस्थाओं को मजबूत किया जाना था, जिस कर्ज से निवेश कराना था, जिस कर्ज से उद्योग धंधे लगाने चाहिए थे, जिस कर्ज से देश को आयात पर निर्भरता कम करनी चाहिए थी, जिस कर्ज से देश में निर्यात नीति बनानी चाहिए थी, हम भी निर्यात करेंगे, हम आयात कम करेंगे, हम अपने साधन स्वयं बनाएंगे। अगर हम कागज, नमक और सिलाई की सुई तक पर अन्य देशों पर निर्भर हैं तो निर्भरता खत्म करेंगे और सारी मैन्युफैक्चरिंग हम अपने यहाँ करेंगे, अपने यहाँ बनाएंगे। अगर कर्ज इस पर खर्च होता तो शायद आज श्रीलंका की स्थिति ये ना होती, पर ये कर्ज लिया गया और खर्च किया गया चुनाव पर। राजपक्षे परिवार ने चुनाव पर खर्च किया और, और चीन की भी ये मंशा थी कि कर्ज दिया जाए और वहां पर राजपक्षे परिवार इस खर्च चुनाव में जिस जो कर्ज को ले, वहां की कंपनियों ने श्रीलंका को कर्ज दिया और कर्ज को जमकर चुनाव में खर्च किया गया। सरकार बनाई गई और सरकार बनाने के बाद जब कर्ज लौटाने की बारी आएगी तब ये स्थिति उत्पन्न होनी लाजमी है। और सबसे बड़ी बात, श्रीलंका का एक बंदरगाह हम्बनटोटा, हम्बनटोटा प्रमुख बंदरगाह है श्रीलंका का। और इस हम्बनटोटा की स्थिति यह है कि महंगे कर्ज ना चुका पाने के कारण श्रीलंका को यह बंदरगाह निन्यानवे साल की लीज पर चीन को देना पड़ा है।
ये स्थिति। और यहाँ पर अगर आप निवेश नहीं करेंगे, अगर आप व्यवस्थाएँ नहीं करेंगे, तो स्थिति यही बनेगी। उसमें भी और अचरज करने वाली बात यह है कि 2019 में जब चुनाव हुए थे तो तमाम तरह के वादे किए गए थे और कहा गया था कि हम तमाम चीज़ों को कम करेंगे, और यहाँ पर एक बड़ा फैसला लिया गया और जो 15 परसेंट वैट था उसको 8 परसेंट पर लाया गया, यानी जो राजस्व था उसको आधा कर दिया गया। और जब से राजस्व आधा किया आपने तो आपका राजकोषीय घाटा 11 परसेंट पे पहुंच गया, यानी सौ रुपये कमाएंगे एक सौ ग्यारह खर्च करना है। जब राजकोषीय घाटा 11 परसेंट पड़ेगा तब उसके लिए आपको इस तरह की स्थिति से ही रूबरू होना पड़ेगा। चीन लगातार कर्ज लेता रहा, कर्ज के बोझ तले दब गया। आज मैं आपको बता रहा हूं कि उनकी देनदारी लगभग तिरपन हजार करोड़ की है साल की। अगर आज चीन की हम आय की बात करें तो 100 में से 70 रुपए उनको कर्ज के रूप में चुकाने हैं। सवा दो करोड़ की आबादी वाला वो देश जिसकी प्रति व्यक्ति आय आज से छह साल पहले तीन लाख चार हजार रुपए थी, आज वो देश दाने दाने को मोहताज है। आज उस देश में विदेशी मुद्रा भंडार मात्र पंद्रह हजार करोड़ का बचा है। आज उस देश की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है और कोई साथ देने वाला नहीं है। हालांकि पड़ोसी देश होने के नाते भारत भी साथ दे रहा है और तमाम देश उसके संपर्क में है और लगातार उसका सहयोग के लिए प्रयास कर रहे हैं। पर सबसे बड़ी बात यह है कि आप कर्ज से लेकर घी नहीं पी सकते, आप कर्ज लेकर हंसी नहीं कर सकते। आपका कर्ज अगर आपने लिया है तो कर्ज लेकर आपको उसका सही जगह निवेश करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि अगर आप सही जगह निवेश नहीं करेंगे तो वही कर्ज जाकर आपके लिए समस्या का बहुत बड़ा कारण बनेगा। और वही श्रीलंका में हुआ है। एक तो कोरोना महामारी आई, पर्यटन उद्योग ठप हो गया। चवालीस हजार प्रति साल का पर्यटन उद्योग आज चीन में दो हजार करोड़ रुपए बचा है। महंगाई और जरूरी सामान के दामान, जो जरूरी सामान है उसका दाम तीन सौ प्रतिशत बढ़ गए। इसके अलावा एक नई तकनीक भी हम लाए थे कि श्रीलंका में जो हम लोग खेती करते थे, चावल की महत्वपूर्ण खेती होती थी, वो रासायनिक उर्वरकों से होती थी। पर अब श्री सीता, श्रीलंका में जो खेती हो रही है वो हो रही है ऑर्गेनिक। और ऑर्गेनिक खेती के चलते वहाँ की जो चावल की फसल है वो खत्म हो चुकी है, बर्बाद हो चुकी है। और बर्बाद फसल से जंग ना जीती जा सकती है, ना ही अपने नागरिकों का पेट भरा जा सकता है। और ये स्थिति लगातार चलती चली आई।
26 साल तक श्रीलंका में गृह युद्ध चला। जो सिंगली बहुल एरिया है वहां पर लगातार सिविल वॉर चलती रही और उस गृह युद्ध से श्रीलंका लगातार लड़ता रहा। 2006 में श्रीलंका को उस युद्ध से निजात मिली। 26 साल श्रीलंका के अंदर सिंहली बहुल इलाके में ये युद्ध लड़े गए और युद्ध लड़े गए और श्रीलंका लगातार हर मामले में पिछड़ता चला गया। पर उसके बावजूद पर्यटन जैसे उद्योग और तमाम अच्छे कामों के चलते, तमाम तरह की व्यवस्थाओं के चलते श्रीलंका में प्रति व्यक्ति आय बेहतरीन रही, क्योंकि पर्यटन उद्योग बढ़िया था, काम ठीक चल रहा था। पर उसके बाद जैसे ही वंशवादी राजनीति चलती आई, वंशवादी राजनीति ने जहां पर अपने विवेक का इस्तेमाल बंद किया, वहां पर कर्ज लेने की शुरुआत हुई। कर्ज लिया गया, निवेश नहीं किया गया और कर्ज को अपने चुनाव में खर्च किया गया, चुनाव जीता गया, सत्ता पाई गई और उस पर भी कोड़ में दांत का काम किया। जब श्रीलंका में वैट को 15% से कम करके 8% कर दिया गया कर को, तो जो सरकार का जो राजस्व राजकोषीय था घाटा, वो लगातार बढ़ता चला गया। राजस्व कम आएगा, स्थिति वही है, तनख्वाह वही देना है, चीजें वही चलानी है, विकास करना है, तमाम चीजों को दुरुस्त करना है, पर जिस तरह से कर्ज लगातार बढ़ता गया, करों की दर कम दी कम कर दी गई, उसके चलते श्रीलंका आज परेशानी में है। आज श्रीलंका की जो स्थिति है उसके लिए सिर्फ और सिर्फ श्रीलंका की जो नेता हैं, जो राष्ट्रपति हैं, जो प्रधानमंत्री, उनकी नीतियां जिम्मेदार है। 9, 10 जुलाई, 11 जुलाई का जो घटनाक्रम रहा, ये अपने आप में बहुत बड़ा शर्मनाक घटनाक्रम है। किसी देश की जनता द्वारा किसी देश के राष्ट्रपति सचिवालय पर, राष्ट्रपति भवन पर, प्रधानमंत्री भवन जो कि वहां का टेम्पल ट्री के नाम से जाना जाता है, उस पर कब्जा ये दिखाता है कि देश में इस समय बिल्कुल स्थिति खराब हो चुकी है और वहां पर किस तरह से स्थिति संभलेगी ये कोई नहीं जानता। हालांकि कल एक बड़ी बैठक वहां के सांसदों में हुई थी और सांसदों के बैठक के बाद कहा गया कि श्रीलंका की जनता चाहती है कि जो राष्ट्रपति थे गोटाबाया राजपक्षे वो इस्तीफा दे, और जिन्होंने जिनको उन्होंने अभी जो प्रधानमंत्री थे रानिल विक्रमसिंघे, जिनको उन्होंने कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया है, वो भी इस्तीफा दे। ये मांग वहां की जनता की है कि जनता जान चुकी है कि इनकी नीतियां खराब रही, इनके काम खराब रहे, इनके निवेश खराब रहे, इनकी सोच खराब रही, इनके फैसले खराब रहे, तभी श्रीलंका हंसी खेलती श्रीलंका, नीले समुद्र के बीच हरी भरी हरियाली की रहने वाली श्रीलंका, भारत के पड़ोसी देश श्रीलंका, जिसकी आय भारत की आय से दुगनी थी, वो श्रीलंका आज दाने दाने को मोहताज है।
और लगातार ये घटनाक्रम चलता आ रहा है। अगर हम बात करते हैं कि अब यहाँ पर किस तरह से कुछ बेहतर हो पाए तो इसके लिए पहल करनी होगी। पहल ये करनी होगी कि सबसे पहले श्रीलंका में एक स्थायी सरकार हो, स्थायी प्रधानमंत्री हो, स्थायी राष्ट्रपति हो, जो कि बड़े बैंक से बात करे, जो कि पड़ोसी देशों से बात करे और उनसे कुछ कम रियायत पर कर्ज ले और कर्ज लेकर इन व्यवस्थाओं को खत्म किया जाए। और साथ ही साथ और ये प्रयास करे कि कर्ज का कुछ हिस्सा श्रीलंका के डेवलपमेंट से लेके इंडस्ट्री डेवलपमेंट में लगाया जाए, वहाँ पर निर्यात को विकसित किया जाए, वहाँ पर आयात को कम विकसित किया जाए, वहाँ पर जो डेली रूटीन की चीज़ें हैं, जो आम जरूरत की चीज़ें हैं, उनको बढ़ाया जाए, उनको उगाया जाए, उनका निर्माण किया जाए, जिसके लिए हम ना नमक, कागज, सिलाई मशीन, सुई तक जैसी चीज़ों के लिए हमको अन्य देशों पर निर्भर ना होना पड़े। और यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और साथ ही साथ यहाँ पर एक उपयोगिता ये भी है कि अगर आप चाहते हैं कि श्रीलंका अपने दोबारा अपने पैरों पर खड़े हो, इसके लिए पड़ोसी राज्यों, पड़ोसी देशों को भी उनकी हेल्प करनी होगी, वर्ल्ड बैंक को भी हेल्प करनी होगी। पर श्रीलंका में इस तरह ज़रूरत है तो वो एक स्थिर सरकार की, स्थिर प्रधानमंत्री की, स्थिर राष्ट्रपति की, जो कि बड़े फैसले ले और बड़े फैसले के चलते एक कर्ज लेना ही पड़ेगा, बिना कर्ज के आपकी समस्या का समाधान मुमकिन नहीं है। उन कर्ज को चुकाया जाए और कर्ज का कुछ हिस्सा निवेश किया जाए, कर्ज के कुछ हिस्से को ऐसी जगह लगाया जाए जिससे आप निर्यात की जो नीति है उस पर आगे बढ़ पाए। आप निर्यात करें, आयात कम से कम करें। जब आप निर्यात ज़्यादा करेंगे, आयात कम करेंगे, तो निश्चित रूप से आपका विदेशी मुद्रा भंडार जो इस समय पंद्रह हजार करोड़ पर पहुंच चुका है, वो विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ेगा, क्योंकि आपकी जरूरत के हिसाब से अभी आपको इक्यानवे हजार विदेश करोड़ रुपए का विदेशी मुद्रा भंडार चाहिए अपने जनता के लोगों की जरूरतों को पूरा करने के लिए। तो यहाँ पर कर्ज फिर से मैनेज किया जाए और उस कर्ज की अधिकांश हिस्से को निवेश को में बढ़ाया जाए, पर्यटन में बढ़ाया जाए, इंडस्ट्री को डेवलपमेंट में करने में बढ़ाया जाए और कम से कम जो चीज़ें हम दूसरों से आयात करते हैं, चाहे वो कागज़ हो गई, चाहे वो नमक हो गई, सिलाई मशीन हो गई, सुई हो गई और तमाम ज़रूरी चीज़ें जिन पर हम अन्य देशों पर निर्भर हैं, कम से कम उन चीज़ों को अपने देश में बनाया जाए जिससे हमारा देश आत्मनिर्भर बने। हम बिना आत्मनिर्भर बने हुए, बिना बिना निर्यात को बढ़ाए हुए, बिना आयात को कम किए हुए हम अपने आप को अब दोबारा स्थापित करने के बारे में सोच भी नहीं सकते। तो यहाँ पर श्रीलंका को कुछ बड़े फैसले लेने होंगे। भारत उनके पड़ोसी देश होने के नाते लगातार उनकी सहायता करता आया है और आगे भी करेगा, पर यहाँ पर फैसले लेने के अधिकार श्रीलंका को, फैसला भी उनको लेना पड़ेगा, विवेक भी उनको उपयोग करना पड़ेगा और कोशिश करनी पड़ेगी श्रीलंका को दोबारा एक हरी भरी श्रीलंका के रूप में तब्दील किया जाए और वहाँ पर जो जनता में असंतुष्टि का भाव फैला हुआ है उस भाव को कम करते हुए एक सार्वजनिक उनको बात कही जाए कि अब श्रीलंका दोबारा स्थिर होने जा रहा है, श्रीलंका की नीति बदल चुकी है, श्रीलंका अब आयात कम निर्यात ज़्यादा करेगा और आने वाले समय में श्रीलंका उसी स्थान पर पहुंचेगा जहां पर अब तक आया है।
तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार। ठीक है सर।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।